ऑल राइट बच्चे पार्टी, इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि DRR और DRI की क्या बदतमीजियां हैं जो हमें सीखनी पड़ेंगी। हाँ, बदतमीजियां बोलना इनको ठीक भी लगता है मुझको, तो कंफ्यूजन है थ्योरी में भी प्रैक्टिकल में भी। आओ इस वीडियो में लेस देन फाइव मिनट्स के अंदर हम सीख जाएंगे कि DRR और DRI का ट्रीटमेंट कैसे होना है, किसको बनाना है किसको नहीं बनाना है। तो चलो भाई, अगर मैं बात करता हूं ये एनबीएफसी एचएफसी क्या होते हैं। एनबीएफसी का मतलब है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और एचएफसी का मतलब होता है हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज। एचएफसी का एग्जैक्ट मतलब क्या है? हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, जो होम लोन देने का काम करते हैं। तो क्या लिखा है, जितनी भी लिस्टेड कंपनीज है with stock exchange including NBFCs and HFCs do not require to create DRR. इनको DRR नहीं बनाना होता है। जितनी भी लिस्टेड कंपनीज हैं, एनबीएफसीज हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और हाउसिंग फाइनेंशियल कंपनीज, इनको DRR नहीं बनाना होता है। पहली बात समझ में आ गई। तो सर बनाना किसको होता है? जितने भी अनलिस्टेड एनबीएफसीज हैं और एचएफसीज हैं उनको भी नहीं बनाना है, चाहे लिस्टेड कंपनी हो including listed NBFC, listed housing finance companies, या unlisted national sorry non banking financial companies और हाउसिंग फाइनेंशियल कंपनीज, इनको बनाना ही नहीं है DRR. एकदम बात समझ में आ गई, चाहे लिस्टेड चाहे अनलिस्टेड। बनाना किसको है? सारी अनलिस्टेड कंपनीज को DRR बनाना होता है। यहां लिखा है for unlisted companies other than NBFC and HFCs create DRR at the rate 10% on the outstanding debentures. जितने भी टोटल डिबेंचर्स आपको रिडीम करने बाकी हैं उनकी फेस वैल्यू को 10% का DRR आपको बनाना होगा। अब सर क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा? क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन होगा कौन लिस्टेड कंपनी है, कौन अनलिस्टेड कंपनी है, कौन एनबीएफसी है, कौन एचएफसी है, ये पेपर में लिखा होगा, तो तुमको कंफ्यूजन वाली बात नहीं। सबसे पहली बात क्या सर, एनबीएफसी एचएफसी के केस में DRR बनता ही नहीं है। एक बात तो ये समझ में आ गई, चाहे लिस्टेड हो चाहे अनलिस्टेड हो, और लिस्टेड कंपनीज का DRR नहीं बनता है। तो बनता किसका है DRR? बस ये समझ लो, सिर्फ अनलिस्टेड कंपनीज का ही DRR बनेगा। अनलिस्टेड कंपनीज, बात समझ में आ गई, एकदम क्लियर है। तो यहां से तुम्हारा टेक अवे पॉइंट क्या हो गया सर, DRR ना बनाते हैं एनबीएफसी के लिए, ना बनाते हैं एचएफसी के लिए, ना बनाते हैं लिस्टेड कंपनीज के लिए, बनाते किसके लिए? सिर्फ अनलिस्टेड कंपनीज के लिए। कैसे बनाते हैं, इसकी जर्नल एंट्री तुमको समझनी पड़ेगी। जर्नल एंट्री क्या है आओ जरा देख लो। जब हम क्रिएट करते हैं DRR तो उसकी एंट्री होती है statement of P and L account debit to DRR, statement of P and L account debit to DRR, ये क्रिएट करने की एंट्री हो गई। अच्छा भैया आगे बढ़ें, अब इसको विड्रॉ नहीं करते हैं हम लोग, ट्रांसफर करते हैं इसको जनरल रिजर्व में। आप याद रखना जब स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल लिखना ना, इसके आगे एक टर्म लगा लेना सरप्लस।
Surplus in statement of P and L account debit to DRR, ये क्रिएट करने की एंट्री हुई। जब रिडेम्पशन पूरा हो जाएगा, जितने भी डिबेंचर्स का हम रिडेम्पशन पूरा कर देंगे उसका अमाउंट जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं। आसान भाषा में एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं। लेट्स से एक कंपनी के पास दस हजार डिबेंचर्स हैं जिसका वो रिडेम्पशन करेगा और एक डिबेंचर सौ रुपए का है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? तो हमने DRR कितना बनाया? दस हजार इंटू सौ, फेस वैल्यू कितनी हो गई? ए, चार जीरो ये दो जीरो ये, फेस वैल्यू हो गई दस लाख। हम DRR कितना क्रिएट करेंगे? इसका दस परसेंट बोले तो एक लाख रुपए का DRR क्रिएट कर देंगे। एंट्री क्या होगी? Statement of P and L account debit to DRR एक लाख एक लाख। समझ में आ रही है बात? अगर मान लेते हैं पूरा का पूरा रिडीम कर दिया तो ये पूरा एक लाख जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे। और मान लो दस हजार डिबेंचर्स में से कंपनी ने सिर्फ दो हजार डिबेंचर्स ही रिडीम किए, तो दो हजार डिबेंचर्स का DRR आपको जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ेगा। कितना हो जाएगा? दो हजार डिबेंचर्स इंटू सौ, ये आ गया दो लाख। ठीक है कि नहीं? ठीक है। दो लाख का दस परसेंट कितना होता है? बीस हजार आपको जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो जितने भी डिबेंचर्स को आप रिडीम कर चुके होते हैं उसका प्रोपोर्शनेट अमाउंट आपको जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ता है DRR से। समझ में आ गया? अगर सारे डिबेंचर्स रिडीम कर दिए तो सारा जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे DRR. कुछ डिबेंचर्स रिडीम किए तो कुछ डिबेंचर्स का DRR आपको जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ेगा। मुझे को लगता है मैंने इस टॉपिक के साथ यहां तक जस्टिस किया है। आगे बढ़ते हैं, बात होती है अब DRI की। DRI क्या? Debenture redemption investment. अब क्या है इसके अंदर रूल जरा देखो। जितने भी अनलिस्टेड एनबीएफसी और एचएफसीज हैं, ध्यान से सुनना, जितने भी unlisted NBFC, non banking financial companies और हाउसिंग फाइनेंशियल कंपनीज जितनी भी हैं उनको DRI नहीं बनाना है। किसको? अनलिस्टेड को। अनलिस्टेड जितने भी हैं उनको DRI नहीं बनाना है। इसका मतलब सर जितने लिस्टेड होंगे उनको बनाना है? हाँ बिल्कुल बनाना है। और जरा देखो, लिस्टेड कंपनीज इंक्लूडिंग एनबीएफसी और एचएफसी और unlisted companies other than NBFCs and HFCs required to create DRI. तो इसको याद करने का तरीका क्या है? कौन लोग DRI नहीं बनाते हैं? सिर्फ अनलिस्टेड एनबीएफसी, एचएफसी DRI नहीं बनाते हैं, बाकी सब लोग DRI बनाते हैं। सिंपल, याद रहेगी बात। सिर्फ अनलिस्टेड एनबीएफसी और एचएफसी DRI नहीं बनाते हैं, बाकी सब लोग DRI बनाते हैं। कितना percent? 15% of debentures to be redeemed during the year. उस ईयर में जितने डिबेंचर्स का रिडेम्पशन होना है उसका 15% DRI बनाया जाता है। अब दिमाग में कंफ्यूजन आएगी, सर DRI कितना बनेगा, कैसे बनेगा? दादा ये एक क्वेश्चन है जो सब बच्चों को दिमाग में घूमता रहता है कि सर DRI हम बनाएंगे कैसे, कितनी, कैसे एंट्री पास करेंगे। चलो इसकी जर्नल एंट्री देख लेते हैं। जब हम DRI क्रिएट करते हैं तो एंट्री होती है DRI account debit to bank.
और जिस दिन आपका आखिरी रिडेम्पशन होता है उस डेट ऑफ रिडेम्पशन पर आप जो अपने जमा किया है पैसा उसको विड्रॉ भी करेंगे, उसकी एंट्री होती है बैंक अकाउंट डेबिट टू DRI। ये तो बड़ा सिंपल केस है, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन में जब हम DRI इन्वेस्ट करते हैं तो उसके ऊपर मुझे कुछ फायदा होता है, कुछ मान लेते इंटरेस्ट मिल गया, कुछ गेन मिल गया, तो उसका क्या करेंगे? इस केस में भाई बनाने की एंट्री तो सेम, जब विड्रॉ करोगे तो एंट्री क्या होगी, bank account debit to DRI, let's say कुछ गेन हो गया तो टू गेन, और इस गेन को आपको ट्रांसफर करना होता है कैपिटल रिजर्व में। कल स्पेसिमेन के सॉल्यूशन में मैंने बताया भी था कैसे ट्रांसफर करेंगे, तो लिखेंगे गेन या जिस तरह भी gain on sale of investment account debit to capital reserve. ये एंट्री बच्चा भूल जाता है, मेरा काम है कि आप भूले ना, इसलिए एक छोटा सा वीडियो बनाया है जिससे आपका सारा DRR और DRI का कंसेप्ट स्ट्रांग हो जाएगा। चलो भाई, विश यू लक, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।